हरियाणा के गोहाना की जलेबी की तारीफ राहुल गांधी को पड़ गई भारी, जाने दुकानदार ने क्या कहा। हरियाणा विधानसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद हरियाणा में जलेबी की चर्चा तेज हो गई है। सियासी जानकारों से लेकर हरियाणा के स्थानीय लोगों तक सबने इस जलेबी को लेकर ट्वीट किए और कांग्रेस पार्टी के मजे भी लिए हैं। लोगों ने जलेबी को लेकर खूब मीम बनाए हैं। आइए जानते हैं कि गोहाना में जलेबी बनाने वाले दुकानदार ने क्या कहा, जिसकी राहुल गांधी ने की थी तारीफ। हरियाणा में विधानसभा चुनाव के दौरान कांग्रेस नेता राहुल गांधी जब सोनीपत के गोहाना में जनसभा को संबोधित करने गए थे तो कांग्रेस सांसद दीपेंद्र सिंह हुड्डा ने उन्हें गोहाना की जलेबी खिलाया था। गोहाना की जलेबी की राहुल गांधी ने खूब तारीफ की थी। राहुल गांधी अपनी बहन प्रियंका गांधी के लिए जलेबी लेकर गए। हरियाणा विधानसभा चुनाव के नतीजे सामने आने के बाद जलेबी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ट्रेंड करने लगा। जलेबी बनाने वाले दुकानदार कहा कि राहुल गांधी ने जलेबी की तारीफ की थी। ये देसी घी में बनी हुई है, एक हफ्ते तक खराब नहीं होती, ज्यादा ही चलती है। जब राहुल गांधी ने इसकी तारीफ की है तो आइटम में दम होगा। आम जनता भी हमारी जलेबी की तारीफ करती है। उन्होंने कहा कि ये जलेबी फैक्ट्री का आइटम नहीं है, ये दुकान का बनाया गया आइटम है। दस लोगों का स्टाफ यहाँ जलेबी बनाते हैं और आप लोगों की सेवा करते हैं। हमारी तीन दुकान है। ये दुकान मेरे पैदा होने से पहले का है। मैं बाईस तेईस साल से यहाँ काम करता हूँ। पूरा माल देसी घी में तैयार होता है। यहाँ के जलेबी की मांग हिंदुस्तान के साथ बाहर भी होती है। दरअसल चुनावी नतीजे आने के बाद हरियाणा में जलेबी की चर्चा ऐसे नहीं तेज हुई है। उसके पीछे राहुल गांधी वह बयान है जिसमें सोनीपत में राहुल गांधी ने जलेबी खाने के बाद फैक्ट्री लगाने के साथ कामगारों को बढ़ावा देने की बात कही थी। फैक्ट्री में जलेबी बनाने के बयान को लेकर बीजेपी के समर्थकों ने तंज कसे थे और बहुत सारे मीम बनाए गए थे। इसको लेकर स्थानीय जनता भी राहुल गांधी पर जबरदस्त चुटकी लेती हुई नजर आ रही थी। चुनाव के नतीजों के बाद जनता का कहना है कि हरियाणा की जनता विकास की जलेबी खाना चाहती थी। उनको पता है कि जलेबी खाना चाहती थी, फैक्ट्री में नहीं बल्कि हलवाई की दुकान में बनती है। हरियाणा में बीजेपी लगातार तीसरी बार सरकार बनाने जा रही है, लेकिन मंगलवार को जब मतगणना शुरू हुई तो शुरुआती रुझान में कांग्रेस आगे थी और ऐसा लग रहा था कि कांग्रेस हरियाणा में 10 साल बाद वापसी करने जा रही है। मतगणना में कांग्रेस का आगे होना बहुत चौंकाने वाला नहीं था, क्योंकि बीजेपी के खिलाफ सत्ता विरोधी लहर की बात कही जा रही थी और एग्जिट पोल्स में भी कांग्रेस की जीत पक्की बताई जा रही थी। लेकिन चीजें अचानक से बदली और दिन के 10 बजते बजते बीजेपी आगे हो गई।
इसके बाद बीजेपी कांग्रेस से पिछड़ी ही नहीं और अंत तक 90 सीटों वाली हरियाणा विधानसभा में बीजेपी सामान्य बहुमत 45 से तीन ज़्यादा 48 सीटें जीत गई और कांग्रेस 36 सीटों पर सिमट कर रह गई। यानी हरियाणा में बीजेपी अपने दम पर सरकार बनाने जा रही है और हाथ में।